NEET 24 का application form कैसे fill करना है, इसका Step by step process इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा। इससे पहले वाले वीडियो Part 1 में मैं आपको बता चुका हूँ कि NEET 24 का registration कैसे करना है। इस बार registration प्रोसेस में थोड़ा सा चेंज हुआ है, वेबसाइट भी इसकी चेंज हुई है और registration प्रोसेस में भी चेंज हुआ है। तो इसका Part 1 मैं वीडियो पहले बना चुका हूँ कि आपको registration कैसे करना है। इसमें registration के बाद में आपको ऑनलाइन application form fill करना है और डॉक्यूमेंट सबमिट करने, fees पेमेंट करना है। तो इसका जो Part 1 है registration का, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा उस वीडियो का, तो आप देख सकते हैं कि इसका registration कैसे करना है। आपने registration करने के बाद आपको एप्लीकेशन नंबर मिल गए हैं। अब एप्लीकेशन नंबर आपके मेल पर आ चुके हैं, तो यहाँ पर आपको एप्लीकेशन नंबर fill करना है। पासवर्ड जो आपने क्रिएट किया है registration करते समय, वो पासवर्ड इंटर करना है। इसके बाद सिक्योरिटी पिन इंटर करके लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद इस प्रकार का स्टेप आएगा, यानी कि registration आपका कंप्लीट हो चुका है। registration का फुल प्रोसेस है वो मैं Part 1 के वीडियो में बना चुका हूं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ से आप Part 1 देख सकते हैं। अब application form fill करना है, इनकम्प्लीट लिखा हुआ है, कंप्लीट application form पर यहाँ क्लिक करेंगे। तो जैसे ही यहाँ पर क्लिक करेंगे, ये application form इन स्टेप्स में पूरा होगा। सबसे पहले कॉन्टैक्ट डिटेल fill करनी है, पर्सनल डिटेल्स fill करनी है, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं तो उसकी डिटेल fill करनी है, एग्जाम सेंटर की डिटेल fill करनी है, क्वालिफिकेशन डिटेल fill करनी है, एडिशनल डिटेल fill करनी है, डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है और फिर फाइनल सबमिट करना है, उसके बाद में पेमेंट करना है। तो इस application form के पार्ट कॉन्टैक्ट डिटेल के पार्ट में हम क्लिक करेंगे, ऑटोमेटिक ये डिटेल्स यहाँ शो हो जाती है। यहाँ जो हमने registration करते समय प्रेजेंट एड्रेस fill किया था वो प्रेजेंट एड्रेस यहाँ पर आ जाता है, तो वो अगर सही है तो ठीक है। इसके बाद में आगे इसका जो परमानेंट एड्रेस है वो भी यहाँ पर आपको शो हो जाता है। उसके बाद में कैप्चा यहाँ आपने fill करना है, I agree पर क्लिक करना है और सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। तो जैसे ही सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, कंटेंट डिटेल्स सेव्ड सक्सेसफुली लिखा हुआ आएगा। ओके पर आप क्लिक करेंगे तो आपकी कॉन्टैक्ट डिटेल है वो सेव हो चुकी है। इसके बाद आप पीडब्ल्यूडी जो डिटेल्स है उस पर आप ऑटोमेटिक आ जाएँगे ओके करते ही। यहाँ सॉरी पर्सनल डिटेल्स पर आप यहाँ आ जाएँगे। अब जो आपने registration के टाइम में candidate name, date of birth, father name, mother name, इसके बाद में ये डिटेल्स fill की थी, ये यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाती है। अब आपने यहाँ डिटेल fill करनी है कि आपने ट्वेल्थ क्लास कौन से स्टेट से पास की है, तो ड्रॉप डाउन में करके जिस स्टेट से आपने ट्वेल्थ पास कर रखी है वो स्टेट यहाँ ड्रॉप कर सकते हैं। इसके बाद में आपने यहाँ कैटेगरी fill करना है। कैटेगरी में general, general EWS, OBC, SC, ST category आती है। जिस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं वो कैटेगरी आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। जो ओबीसी कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे वो सेंट्रल लिस्ट में नाम आना चाहिए उस कैटेगरी का। अगर उसमें सेंट्रल लिस्ट में ओबीसी का आपकी कैटेगरी का नाम नहीं आता है तो आप यहाँ जनरल fill करेंगे। इसके बाद में जब counseling होती है तो अगर आप यहाँ गलती से S C, S T, O B C fill कर देते हैं और counseling जनरल से करवाना चाहते हैं तो ये भी ऑप्शन अवेलेबल रहता है उस समय कि आप जनरल से counseling करवा सकते हैं। लेकिन अगर इस समय आप जनरल fill करेंगे और counseling के टाइम में बाकी कैटेगरी से counseling करवाना चाहते हैं जैसे OBC, EWS, SC, ST, तो वो संभव नहीं है, यानी कि डाउनग्रेड नहीं होता है, इसमें अपग्रेड ही होता है कैटेगरी का। अब इसमें ये देना है कि डायबिटीज के अगर पेशेंट है तो यस करना है, अदरवाइज नो करना है। रेजिडेंस का यहाँ पर आपको देना है कि कौन सी आपकी प्लेस है रेजिडेंस की। तो ये पर्सनल डिटेल्स में आपकी जो एनुअल इनकम है फैमिली की वो यहाँ शो करनी है। इसका इतना बड़ा इश्यू नहीं है। अगर माइनॉरिटी कैंडिडेट है तो यस करना है, अदरवाइज नो करना है। आप तैयारी किस तरीके से कर रहे हैं, कोचिंग से कर रहे हैं, सेल्फ स्टडी है, वो यहाँ fill कर सकते हैं, ये भी इतना बड़ा इश्यू नहीं है। इसके बाद में आपका रेजिडेंस ऑफ कंट्री क्या है वो आप कंट्री ऑफ रेजिडेंस यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं, इंडिया है या फिर अदर कंट्री है तो सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप पारंपरिक पोशाक पहन के जाना चाहते हैं एग्जाम में, जैसे कि सिख कैंडिडेट है पगड़ी पहन के जाना चाहता है या फिर मुस्लिम कैंडिडेट है बुर्का पहन के जाना चाहती हैं, तो अगर वो पारंपरिक पोशाक आप पहन के जाना चाहते हैं तो यस करें यहाँ पर, अदरवाइज यहाँ पर नो कर दें। इसके बाद यहाँ कैप्चा डालना है आपको, I agree पर क्लिक करना है और सेव एंड सबमिट पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही आप सेव एंड सबमिट पर क्लिक करेंगे आपकी जो पर्सनल डिटेल है वो fill हो चुकी है और जैसे ही ये पर्सनल डिटेल fill हो जाती है उसके बाद लिखा आता है कि आपकी पर्सनल डिटेल सक्सेसफुली सेव्ड, तो उसके बाद आप उसको ओके करेंगे। तो इस प्रकार से पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स की यहाँ डिटेल fill करनी है। यदि अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं यानी कि दिव्यांग कैंडिडेट हैं, विकलांग कैंडिडेट हैं, तो यहाँ पर आपको यस करना है और आपको आगे डॉक्यूमेंट्स में सब सर्टिफिकेट सबमिट करना होगा। अगर नहीं है तो यहाँ पर नो कर दें। कैप्चा fill करने के बाद I agree पर क्लिक करेंगे एंड सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे आप, तो आपकी पीडब्ल्यूडी डिटेल्स कंप्लीट हो चुकी है। यहाँ पर ओके करेंगे, PWD details saved successfully okay कर देंगे यहाँ पर। तो नेक्स्ट स्टेप में एग्जाम सेंटर डिटेल में आ जाएंगे। आपको दो एग्जाम सेंटर यहाँ चूज करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले क्वेश्चन पेपर का मीडियम सेलेक्ट करना है, हिंदी, इंग्लिश, जो भी रीजनल लैंग्वेज में भी क्वेश्चन पेपर है तो जो भी आपका मीडियम आप रखना चाहते हैं वो सेलेक्ट कर दें। मैं आपको बता दूं कि अगर आप हिंदी सेलेक्ट करेंगे तो इंग्लिश और हिंदी दोनों में पेपर आएगा, अगर अगर आप इंग्लिश सेलेक्ट करेंगे तो ओनली इंग्लिश में ही पेपर आएगा, यहाँ आपको पेपर मिलेगा इंग्लिश में ही। अब यहाँ आप एक स्टेट जहां आपने एग्जाम सेंटर लेना है उस स्टेट का नाम यहाँ ड्रॉप डाउन पर क्लिक करके कर सकते हैं और इसके बाद में एग्ज़ाम सिटी की फ़र्स्ट चॉइस डालनी है। उसमें जैसे ही आप स्टेट रखेंगे, यहाँ जितने भी सेंटर हैं उस स्टेट में यहाँ शो होंगे। तो जिस सेंटर पर आपको एग्ज़ाम देना है उस पर आप यहाँ टिक कर देंगे, क्लिक कर देंगे। ऐसे ही second ऑप्शन में भी पहले स्टेट fill करेंगे, फिर एग्ज़ाम सेंटर fill करेंगे कि कौन से एग्ज़ाम सेंटर पर अगर आपको फ़र्स्ट वाला नहीं मिलता है तो second वाले एग्ज़ाम सेंटर में आपको एग्ज़ाम देने का मौका मिल जाएगा। वैसे फ़र्स्ट वाला एग्ज़ाम सेंटर ही मिल जाता है। इसके बाद में फादर का व्यवसाय क्या है, योग्यता क्या है उसकी, ऐसे ही मदर का देना है और मदर की योग्यता देनी है। ये भी इतना बड़ा इश्यू नहीं है। कैप्चा fill करके I agree पर क्लिक करेंगे, सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आपकी एग्ज़ाम सेंटर डिटेल कंप्लीट हो चुकी है। ये सेव्ड सक्सेसफुली हो चुकी है। ओके करेंगे। ओके करने के बाद आप एजुकेशनल डिटेल्स में आ जाएँगे। यहाँ आपको टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ तीनों की डिटेल्स fill करनी है। मैं आपको बता देता हूँ कि क्या डिटेल्स fill करनी है। टेंथ की सबसे पहले डिटेल्स fill करनी है। इसमें आपको पास स्टेटस में पास्ट ही लिखा मिलेगा क्योंकि टेंथ पास करने के बाद ही आपने ट्वेल्थ पास की है। इसके बाद ईयर ऑफ़ पासिंग यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे और क्वालिफाइंग एग्ज़ाम टेंथ है वो सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर स्कूलिंग का स्थान यानी कि कौन सी जगह स्कूल है उसका यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे और स्कूल टाइप government है private है वो सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद में एग्जामिनेशन स्टेट कौन सा आपने जो क्वालिफाइंग टेंथ कहाँ से पास की है, किस स्टेट से पास की है वो यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे और डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेंगे जहाँ से आपने टेंथ पास की है और बोर्ड सेलेक्ट कर लेंगे जिस बोर्ड से पास की है, या स्कूल का एड्रेस लिख देंगे और यहाँ पिन कोड लिख देंगे। पिन कोड पोस्टल कोड होते हैं, जो पोस्ट ऑफ़िस के कोड होते हैं वो पिन कोड होते हैं। यहाँ रोल नंबर fill करेंगे। रिज़ल्ट मोड में परसेंटेज या फिर आपका जो ग्रेडिंग सिस्टम है सीजीपीए वो सेलेक्ट करेंगे। अगर परसेंटेज सेलेक्ट करते हैं तो इसमें टोटल मार्क्स ऑब्टेन मार्क्स आपसे पूछा जाएगा, वो fill करना है और उसके बाद में परसेंटेज ऑटोमेटिक आ जाती है। ऐसे ही सीजीपीए में होता है। अब इलेवेंथ की डिटेल आपको यहाँ fill करनी है। इलेवेंथ की डिटेल में यहाँ आप क्लिक करेंगे तो दो ऑप्शन मिलेंगे आपको पास स्टेटस में, एक मिलेगा पास्ट का और एक मिलेगा नोट एप्लीकेबल का। कोरोना के टाइम में ये एग्ज़ाम नहीं लगा था इलेवेंथ का, तो वो कैंडिडेट यहाँ नोट एप्लीकेबल कर दे। और जिनके पास में डिटेल है पूरी इलेवेंथ क्लास की, पासिंग ईयर है, जो हमने टेंथ की डिटेल fill की थी वो सारी अगर डिटेल है तो वो पास्ट की पर क्लिक करके ये सारी डिटेल यहाँ fill कर देंगे तो आपकी इलेवेंथ की डिटेल fill हो जाएगी। यहाँ पर जिनके पास इलेवेंथ की डिटेल्स नहीं है वो यहाँ पास स्टेटस पर जैसे ही क्लिक करेंगे नोट एप्लीकेबल का यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक करेंगे तो ये सारी हाइड हो जाएगी इसमें। इसके बाद आपको ट्वेल्थ की डिटेल fill करनी है, जैसे पास स्टेटस में पास्ट या अपेयरिंग करना है। अगर आप ट्वेल्थ के एग्ज़ाम इस साल दे रहे हैं और इस साल दे रहे हैं तो आपकी एग्ज़ाम लगी नहीं है, रिज़ल्ट नहीं आया है, तो यहाँ पर अपेयरिंग करना है। अगर आप पास हो चुके हैं, 2023 में दी है, 22 में दी है, तो पास्ट लिखना है यहाँ पर। तो पास्ट लिखेंगे तो कौन से ईयर में आपने पास किया है या अपेयर हो रहे हैं तो 2024 में अपेयर हो रहे हैं। अब यहाँ पर आपको क्वालिफाइंग एग्ज़ाम देना है। यहाँ जैसे ही सेलेक्ट करेंगे, अगर पास स्टेटस में आप अपेयरिंग दिखा रहे हैं तो यहाँ पर क्वालिफाइंग एग्ज़ाम के अंदर आपको कोड वन दिखाई देगा ओनली, यानी कि वो सिर्फ़ अपेयरिंग कैंडिडेट्स के लिए। अगर यहाँ आप पास देते हैं तो कोड दो से लेके सात तक यहाँ पर कोड आपको दिखाई देंगे। मैं आपको कोड का अलग से वीडियो बना के बता दूँगा, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ कि कोड दो उन कैंडिडेट्स के लिए है जिन्होंने ट्वेल्थ क्लास पास की है, किसी स्कूल में, किसी कॉलेज में admission नहीं लिया है, ट्वेल्थ क्लास पास करने के बाद वो नीट की एग्ज़ाम दे रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, तो वो यहाँ कोड टू सेलेक्ट करें। कोड थ्री कर्नाटका स्टेट के लिए, पीयूसी कैंडिडेट्स के लिए, और कोड सिक्स है वो जिन्होंने बीएससी फाइनल कर लिया उनके लिए है, और कोड सेवन है वो आउट कंट्री के लिए। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है मैं कौन सा कोड डालूं, ट्वेल्थ क्लास आपने पास कर लिया है, अगर आपने कहीं किसी प्रोफेशनल course में admission लिया है, बीएमएस, bhms, तो उसमें आप यहाँ कोड टू भी अगर fill करेंगे तो यहाँ कोई गलती नहीं है। अगर आपको कोड के बारे में समझ में नहीं आता है, आपने ट्वेल्थ क्लास पास की है, तो आप यहाँ पर कोड टू भी डाल सकते हैं। यहाँ पर बाकी सारी डिटेल्स यहाँ पर मैं बता चुका हूँ, वैसे ही fill करनी है। और रोल नंबर fill करने के बाद में जैसे ही रोल नंबर fill करेंगे आप, अगर इसमें पास्ट का स्टेटस देते हैं तो ये आपको फिर मार्क्स डालने हैं इंग्लिश के, केमिस्ट्री के, फिजिक्स के, बायोलॉजी के या बायोटेक्नोलॉजी के मार्क्स डाल के, कैप्चा डाल के I agree पर क्लिक करके आगे सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। मैं आपको बता दूँ कि जो ट्वेल्थ के आप डिटेल्स दे रहे हैं ऊपर मार्क्स की, उसमें टोटल मार्क्स देना है और यहाँ पर आपको सब्जेक्ट वाइज मार्क्स देना है। सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, क्वालिफिकेशन डिटेल्स सेव्ड सक्सेसफुली लिखा आएगा, ओके पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही ओके पर क्लिक करेंगे आगे अपलोड सॉरी एडिशनल डिटेल्स का ऑप्शन आपको मिलेगा। तो क्या आप जुड़वा भाई बहन हैं तो आप यहाँ यस कर सकते हैं, अदरवाइज नो कर सकते हैं। क्या आप जुड़वा हैं, सॉरी क्या आप जुड़वा हैं तो यस करें, अदरवाइज नो करें। इसके बाद में आपने अगर पहले नीट का एग्जाम दिया है तो यस कर देंगे, और पहले वाले कितने अटेम्प्ट दिए हैं वो अटेम्प्ट आपने लिखना है, अगर नहीं दिया है तो नो कर देंगे। वैसे अटेम्प्ट्स का इतना बड़ा कोई इश्यू नहीं है यहाँ पर। कैप्चा यहाँ डालेंगे, I agree पर क्लिक करेंगे, सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आपकी एडिशनल डिटेल्स fill हो चुकी है। अभी आपको फोटोग्राफ, सिग्नेचर, फोटो और थंब के जो फिंगर और थंब इंप्रेशन है हैंड्स के, वो आपको यहाँ अपलोड करने हैं। तो सबसे पहले आपको फोटो अपलोड करनी है, सिग्नेचर अपलोड करने हैं, फिर पोस्ट कार्ड साइज की फोटो अपलोड करनी है और थंब यानी कि हैंड के फिंगर एंड थंब अपलोड करने हैं। अब ये किस कंडीशन में होनी चाहिए वो मैं आपको बता देता हूँ। जो फोटो रहेगी आपकी पासपोर्ट साइज की और पोस्ट कार्ड साइज की फोटो एक ही रहेगी, बस उसमें साइज का फर्क रहेगा। पासपोर्ट साइज की फोटो होती है वो छोटी होती है और पोस्ट कार्ड साइज की फोटो होती है वो बड़ी फोटो होती है। तो आप अगर फोटोग्राफर को बोलेंगे तो वो आपको निकाल के दे देगा। इसकी जो साइज है वो 10 से 200 केबी के बीच में है, जेपीजी या जेपीईजी फॉर्मेट में ये मान्य है। अब इसकी कंडीशन ये है कि ये फोटो है वो व्हाइट बैकग्राउंड में होनी चाहिए, कैंडिडेट का नेम लिखा होना चाहिए यहाँ, और जिस तारीख को ये फोटो ली गई है वो डेट यहाँ लिखी हुई होनी चाहिए।
दूसरी कंडीशन इसमें यह है कि 80 परसेंट फेस यहाँ दिखाई देना चाहिए और दोनों ईयर हैं वो भी दिखाई देनी चाहिए। और ये फ़ोटो की कंडीशन है यहाँ पर। फ़ोटो आपकी साफ़ होनी चाहिए, ब्लर्ड नहीं होनी चाहिए, फ़ोटो छोटी भी नहीं होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि ये राउंड काफ़ी बड़ा है, इतनी सी दूर में ही आपने फ़ोटो लगाई है तो फिर इसमें फ़ोटो एडिट का कोई ऑप्शन भी नहीं मिलेगा आपको, इसलिए फ़ोटो आपने सही तरीके से लगाना है। हैंड्स के राइट के और लेफ़्ट के दोनों के फिंगर और थंब लगाने हैं, जो ये सिंबल दे रखा है उसी प्रकार से लगाने हैं। आपने जो फिंगर और थंब है उनको आप पैड पर इंक लगा लें और एक व्हाइट पेज ले लें और व्हाइट पेज पर अपने एक साथ दोनों हाथ ये अंगुलियाँ और अंगूठा लगा लें तो आपके निशान उस पर आ जाएँगे और उसको स्कैन कर सकते हैं। सिग्नेचर आपको रनिंग हैंड में करने हैं, कैपिटल में भी नहीं करने हैं, बिल्कुल स्मॉल में भी नहीं करने हैं, ऐसे रनिंग हैंड में सिग्नेचर करने हैं आपको। तो इस प्रकार से आप फ़ोटो वगैरह की सारी कंडीशनें यहाँ अपलोड कर देंगे। अपलोड करने के बाद आप व्यू में यहाँ देख सकते हैं, साथ साथ फ़ोटो आपको यहाँ दिखाई देगी। सेव एंड नेक्स्ट पर आप क्लिक करेंगे यहाँ पर। तो जैसे ही सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे आपके पास फाइनल सबमिट का ऑप्शन आएगा। उससे पहले आपके पास ये पूरा फॉर्म आ जाता है। तो आपने इस फॉर्म को पूरा चेक करना है एक बार, एक एक स्टेप चेक करनी है, एक ही बार नहीं तीन बार चेक करना है। और अगर सही है तभी इसको हम सबमिट करेंगे, अदरवाइज़ सही नहीं है तो लास्ट में बैक का ऑप्शन मिलेगा, उस पर जाकर के आप जहाँ जिस स्टेप में आपको गड़बड़ लग रही है उसी स्टेप को ठीक करके फिर से आप वापस सेव एंड नेक्स्ट करते हुए आगे प्रोसीड करेंगे। एक बार आपने पूरी डिटेल चेक कर ली, सब कुछ सही है, फिर आपने यहाँ आपके जो मोबाइल नंबर है उसको वेरीफाई करना है। तो आपने यहाँ वेरीफाई मोबाइल नंबर पर यहाँ क्लिक करें पर क्लिक करना है यहाँ। तो जैसे ही क्लिक करेंगे आपके मोबाइल नंबर शो होंगे, कैप्चा डालना है और यहाँ कंट्री कोड जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो आपका पहले से ही सेट है। सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे, आपके मोबाइल पर ओटीपी जाएगा, यहाँ ओटीपी इंटर करेंगे, वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करेंगे, कैप्चा डाल करके सबमिट करेंगे तो आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई हो गया है, ओके कर देंगे। ओके जैसे ही कर देंगे तो यहाँ लिखा आ गया कि आपका मोबाइल वेरीफाई हो चुका है। अब इसके बाद में जैसे ही वेरीफाई यहाँ फाइनल सबमिट का ऑप्शन आपको मिल जाएगा नीचे ही नीचे, नहीं तो जब तक आप मोबाइल वेरीफाई नहीं करेंगे यहाँ फाइनल सबमिट का ऑप्शन नहीं मिलेगा। जैसे ही फाइनल सबमिट का ऑप्शन मिल जाता है, आपने सब कुछ चेक कर लिया, फोटोग्राफ वगैरह सब कुछ सही है, आपने जो डिटेल्स फिल की है सब कुछ सही है, उसको बार बार चेक करने के बाद यहाँ फाइनल सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे ही फाइनल सबमिट पर क्लिक करेंगे इस प्रकार का रिव्यू पेज आएगा। इन पर सब पर आपको चेक करना है, चेक पर टिक कर देना है कि ये जो है सारा सब कुछ सही है और मैं एग्री हूं, फिर फाइनल सबमिट पर क्लिक करना है। तो जैसे ही फाइनल सबमिट पर क्लिक करेंगे यहाँ लिखा आएगा your application final submit successfully, okay पर क्लिक करेंगे। ओके पर क्लिक करेंगे तो यहाँ डिटेल्स आएगी fees पेमेंट के लिए, जो आप जिस कैटेगरी से हैं आपके लिए जितना एप्लीकेबल है यहाँ वो fees लिखी हुई आएगी। पे नाउ पर क्लिक करेंगे यहाँ पर, तो जैसे ही पे नाउ पर क्लिक करेंगे यहाँ एस बी आई ई पे का ऑप्शन है, एच डी एफ सी का है, केनरा बैंक का है, आईसीआईसी का है। अगर आप इसमें यूपीआई भी कर सकते हैं, इन तीनों में यूपीआई ऑप्शन है, एचडीएफसी, केनरा और आईसीआईसी में यूपीआई यूपीआई का ऑप्शन है। आप फोन पे से भी स्कैन करके कर सकते हैं या फिर उसमें यूपीआई आईडी ड्रॉप करके भी कर सकते हैं। अगर आप एसबीआई ई पे से करना चाहते हैं तो आपके पास नेट बैंकिंग है, एसबीआई की अदर बैंकिंग है या कार्ड है या क्रेडिट कार्ड है, डेबिट कार्ड है, तो इससे आप एसबीआई से पेमेंट कर सकते हैं। दूसरे बैंकिंग की भी कार्ड है तो यहाँ से आप पेमेंट कर सकते हैं। नेट बैंकिंग भी दूसरे बैंकिंग की है तो अदर बैंक नेट बैंकिंग पर क्लिक करके कर सकते हैं। इसके बाद एचडीएफसी पर आप अगर क्लिक करते हैं तो यहाँ आपको क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन मिलेगा, डेबिट कार्ड का, नेट बैंकिंग का, यूपीआई का मिलेगा। ये जरूरी नहीं है कि आप यूपीआई इसी के एचडीएफसी आपकी यूपीआई है तो उससे कर सकते हैं। आप किसी भी अगर फोन पे चला रहे हैं, गूगल पे चला रहे हैं तो किसी भी यूपीआई से कर सकते हैं। जनरेट क्यूआर पर क्लिक करेंगे, क्यूआर जनरेट हो जाएगा यहाँ, उसको आप स्कैन करके फोन पे से, गूगल पे से, जो भी आपके पास में यूपीआई का ऑप्शन है स्कैन का, क्यूआर कोड स्कैन का, तो यहाँ पे कर देंगे। अगर आपके पास क्यूआर का ऑप्शन नहीं है तो यहाँ आपके पास यूपीआई आईडी होती है, जैसे किसी के मोबाइल नंबर होते हैं, at the rate of Y B L, I B L, okay S B I, इस प्रकार की यूपीआई आईडी होती है। वेरीफाई यूपी वीपीआई पर क्लिक करेंगे यहाँ पर, इसके बाद मेक पेमेंट पर क्लिक कर देंगे तो ये आपका पेमेंट हो जाएगा। ऐसे ही ऑप्शन आपको मिलेंगे केनरा बैंक के और उसमें भी यूपीआई, क्यूआर वगैरह के सारे ऑप्शन मिल जाएंगे और ऐसे ही ऑप्शन मिल जाएंगे आपके जो लास्ट में मैंने आपको बताया था आईसीआईसी बैंक का, तो वहां पर भी आपको ये ऑप्शन मिल जाएंगे यूपीआई का, कार्ड का, नेट बैंकिंग का। तो इस प्रकार से आप पे कर देंगे। तो जैसे ही आप पे नाउ करके सबमिट करके पे हो जाएगा आपका, पे होने के बाद आपकी डिटेल यहाँ आ जाएगी कि ये आपका पेमेंट हो चुका है। यहाँ पर गो टू डैशबोर्ड पर जाएंगे, जैसे ही गो टू डैशबोर्ड पर जाएंगे तो वहां पर आपको कंफर्मेशन पेज डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा, तो उस कंफर्मेशन पेज को आप जरूर डाउनलोड कर लें, ये फ्यूचर रेफरेंस के लिए आपके पास काम में आएगा। तो ये जानकारी थी पार्ट टू कैसे fill करना है हमने application form पार्ट टू। ये मैंने दो वीडियो बनाए, पार्ट वन और पार्ट टू, इसलिए मैं आपको पार्ट टू बता रहा हूं। वैसे कोई ऐसे स्पेसिफिकेशन नहीं है कि पार्ट वन पार्ट टू दो पार्ट में ऐसा फॉर्म है, ये वीडियो लंबा हो जाएगा, इसलिए मैंने ये पार्ट टू आपको बताया है कि इस प्रकार से आपने application form fill करना है और इसमें पेमेंट करना है और कंफर्मेशन पेज का प्रिंट ले लेना है। तो ये जानकारी थी। बाकी मैं आपको कोड के बारे में और जो बाकी डिटेल्स हैं उसके बारे में समझा दूंगा ताकि आपसे किसी प्रकार की कोई मिस्टेक्स ना हो। तो ये मिलेंगे नई अपडेट के साथ नई वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद।